एक बर आवाज सोड़ी से बढ़ा दिजे एक बर जोड़दार भारत मता का जाकारे लगाएंगे पूरे दिल से लगाएंगे मुठी बंद करके हाथ उपर करके एक साथ बोलेंगे भारत मता जी इनकलाब इनकलाब वन दे वन दे आज है इतने भारे संख्या में आए वे मेरे भाईयों, बहनों माताओं, भुजर्गों, बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा प्रणाम कैसे आप लोग? कैसे आप लोग? पांच साल बीत गए अच्छे बीते खूब काम किया पांच साल में बड़ी मांदारी के साथ काम किया लगन के साथ काम किया रात दिन 24 घंटे काम किया स्कूल, अस्पटाल, बिजली, पानी महिलाओं की फ्री सफर, बुजुर्गों की तीर ध्यात्रा, गलियां, नालियां, सडके, सीवर पता नहीं, इतने काम किये, मैं काम भी बूल जाता हूँ, इतनी लंबी लिस्टर कामों की दोस्तो, दिल्ली के हर परिवार का बड़ा बेटा बनके मैंने आप लोगों के परिवार की जिम्मेदारी संभाली पिछले पांच साल के अंदर आपके पिजली के बिलाए, मैंने उस की जिम्मेदारी लेनी आपको भरने नी दिये, सारे आप लोगों के पिजली के बिल मैंने भर दिये किस-किस के पिजली के बिल जीरो आए, जरा हथ खड़े कर दो किस-किस के जीरो आए जरा इधर भी हाथ खड़े कर दो बड़ा बेटा होने के नाते आपके सब परिवारों के बिजली के बिल मैंने बढ़ दी है आपके पानी के बिल आए बड़ा बेटा होने के नाते मैंने आपके सब के पानी के बिल भी बढ़ दी है किस-किस के पानी के बिल जी रो आए जरा हथ खड़े कर दो आपके परिवार में जितने छोटे बच्चे थे सारे छोटे बच्चों की स्कूल की जिम्मेदारी मैंने ली आपका बड़ा बेटा होने के नाते सब की अच्छी पढ़ाई की जिम्मेदारी ली सरकारी स्कूलों को ठीक करा, आपके घर में कोई बिमार हुआ, उसकी दवा का, टेस्ट का, ऑपरेशन का, सब का इलाज मैंने किया, सारे सरकारी अस्पतालों में सब कुछ फ्री कर दी, आप लोगों को किसी तरह की दिक्कत नहीं होए, आपके घर में जितने बुजुर्ग थ सब की तीर थ्यात्रा का इंतिजाम करा, तो पिछले पान साल में, आपका बड़ा बेटा, आपका बड़ा भाई होने की जिम्मेदारी निभाई है, अब अगले पान साल में भी बहुत सारे काम करने बाकी है, दिल्ली की सफाई करनी है, करनी है नहीं करनी, दिल्ली बहुत गंदी हो गई चारों तरफ कोड़ा ही कुड़ा है नालियां बेह रही हैं सीवर बेह रहे हैं फूरा उस्तानी है चारों तरफ मलपा ही मलपा पड़ा मत्बू आती है कि दिल्लिय के सफाई करेंगे पांज साल में कि इसकी पूरी प्लाइनिंग करी है मैंने यमना बहुत गंदी हो रही है यमना कि सफाई नहीं है यमना की सफाई करेंगे और आज मैं गारंटी देखक्ट गंगा कौन लागे प्रदूशन खतम करना अपने को दिल्ली में प्रदूशन भी बहुत हो गया ट्रांस्पोर्ट ही करना अपने को यह जो 200 यूनिट बिजली फ्री दी है यह बीजेपी वाले कह रहे हैं 31 मार्च को केजरी वाल खतम कर देगा बाइस आप जब तक केजरी वाल आपका मुख्यमें प्रिया आपके बिजली फ्री रहेगी आज कहके जा रहा हूं आपको लेकिन बीजेपी को वाट दे दिया तो पिछली फ्री खतम हो जाएगी सोच लेना और जितना महिलाओं का किराया फ्री कराय बसों में बीजेपी वाले कह रहे हैं चुनाव के बाद केजरी वाल या खतम कर देगा जब तक केजरी वाले महिलाओं का भी किराया फ्री रहेगा और स्टूडेंट्स का भी किराया फ्री कर देंगे इसके बाद थोड़ा सा वॉल्यूम कर दो या कोई और माइक दे दो फिर अपने को ट्रांस्पोर्ट भी ठीक करना है, खूब सारी बसेला, मेट्रों को भी 500 किलोमेटर मेट्रों को बढाएंगे जैसे बसों में मार्शल की न्युक्ति करिए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए, अब दिल्ली की हर कोलोनी में, हर महले में, हम आप लोगों की सुरक्षा के लिए, महिलाओं की सुरक्षा के लिए, पूरी दिल्ली में मार्शल की न्युक्ति करेंगे तो बहुत सारे काम किए पिछले पान साल में खूब सारे काम करने हैं अगले पान साल में आपके साथ मिलके करने हैं मैं अकेला कुछ नहीं हूँ आप लोगों के बिना जो काम पिछले पान साल में किए आपके साथ मिलके करें आजकल अमिठ्षा जी रोज आ रहे हैं दिल्ली दिल्ली वालों से बात करने के लिए और रोज आके कुछ ना कुछ उलट सुलट बखके चले जाते हैं एक दिन आए स्टेज पे खड़े होके बोले केजरी वाल ने कहा था CCTV कैमरे लगाएंगे बोले मैं दो दिन से दुर्बीन लेके घूम रहा हूं मेरे को एक भी CCTV कैमरा नहीं मिला मैं आप से पूछना चाहता हूं लगे नहीं लगे CCTV कैमरे वहां की RWA जो थी जहांपे वो भाशन दे रहे थे आर्ट प्ले वालों को इतना गुस्सा आया क्यूंकि जहां से वो भाशन दे रहे थे उसके उपर तीन CCTV कैमरे लगे वे थे वांकि आर्ट प्ले वाले ने उनकी CCTV की रिकॉर्डिंग निकाली और अगले दिन अमित्षा जी को भेज दी बोले जहां आप भाशन दे रहे थे हूं जरा गरदन ऊपर करके देख ले थे वहीं तीन अगरे ठीक नहीं है कि 22 पांच साल के अंदर दिल्ली वालों ने मिलके दिल्ली के अंदर शिक्षा करांटी करिए दिल्ली के स्कूल ठीक करें दिल्ली के स्कूल ठीक हुए नहीं हुए जरा आध खड़े करके बता देना मित्षा को इस बार दिल्ली के स्कूलों के 96 प्रतिशत नतीजे आए है 96 प्रतिशत 70 साल में भारत के इतिहास में कभी सरकारी स्कूलों के 96 प्रतिशत नतीजे नहीं आए 96 प्रतिशत नतीजे कैसे आए केजरीवाल ने मेहनत नहीं करी थी हमारे बच्चों ने महनत करी थी बच्चे रात दिन पढ़े थे उनके माबाप ने महनत करी थी रात रात भरम उनके माबाप ने बच्चों को बढ़ाया था 65,000 टीचर जो हमारे सरकारी स्कूलों में काम करते हैं उन्होंने महनत करी थी जब बच्चों ने और उनके माबाप ने टीवी में देखा कि अमेच्या जी उनकी बच्चों की पढ़ाई की पुराई कर रहे हैं उनको बहुत गुस्ता आया आज हमारे दिल्ली के माबाप को बच्चों को गर्व है इस बात पे कि 96 प्रतिशक नतीजे आएं हमारे बच्चों के साड़े 400 बच्चे हमारे सरकारी स्कूलों के IIT के अंदर उनका एडमिशन हुआ है IIT में एडमिशन लेना आसान बात नहीं है भाई साब बहुत मुश्किल होता है मैं भी IIT से बढ़ा हूँ आँ है बड़ी मेहनत करी थी साड़े 400 बच्चे सरकारी स्कूलों के IIT में इडमिशन हुआ आज हमारे सरकारी स्कूलों के बच्चे इंजिनियर बन रहे है डक्टर बन रहे हैं वकील बन रहे हैं और हमिच्छा जी आके हमारे बच्चों का अपमाल करके चले जाते हैं। दिल्ली के लोग यह बरदाश्ट नहीं करेंगे। रो जाते हैं उलट सुलट करके उलट सुलट बोल के चले जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे बहुत सारे बीजेपी वाले भी होंगे। कॉंग्रेस वाले भी होंगे। नहीं शर्माने की बात नहीं है। मैं दोस्तों को कहना चाहता हूं। जो जो बीजेपी में हैं, जो जो कॉंग्रेस में हैं। मैं आपको आपके पार्टी छोड़ने को नहीं कह रहा। आप अपनी पार्टी में रहो। लेकिन वोट सारे जोने इस बार जाडू पे देना आप पूछा कि क्यूं बाई साब आप ये बात मानोगे दिल्ली के सरकारी स्कूल और अस्पतालों का बुरा आल था पांच साल पहले तक इन पांच सालों में हम लोगों ने बड़ी मेहनत करके स्कूल अस्पताल ठीक करें हैं सतर साल में किसी पार्टी ने सतर साल में किसी सरकार ने देश के किसी भी समय स्कूल अस्पताल ठीक नहीं करें पहली बार कोई पार्टी आया है जिसने स्कूल अश्कपटाल ठीक करें अब अगर आपने अपनी पार्टीों को वौट दे दिया दूसरी पार्टीों को वोट दे दिया ये फिर खराब हो जाएंगे, होंगे कि ने होंगे इसलिए सारे जोने मैं अपने लिए वोट मांगने नहीं आया मैं दिल्ली की तरक्की के लिए बोल रहा हूँ देश की तरक्की के लिए दिल्ली की तरक्की के लिए अपने स्कूल हस्पतालों के लिए इस बार सारे जोने अपनी पार्टी भूलके जाड़ू के उपर होड़ देना और एक बात है और एक बात है पिछले पांच साल में बीजेपी और कॉंग्रेस वालों को कह रहा हूं पिछले पांच साल में जब आपके स्कूल वालों ने आपके बच्चे की फीस बढ़ाई थी आपके बीजेपी कॉंग्रेस वाले काम नहीं आए थे केजरी वाल ने आपके बच्चों की स्कूल की फीस कम करवाई थी पिछले पांच साल में जब आपके बच्चे टूटे फूटे सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे थे आपके बीजेपी कॉंगरेस वाले काम नहीं आये थे केजरी वाल ने आपके सरकारी स्कूलों को ठीक करा था पिछले पांच साल में जब जब आपके घर में कोई बिमार हुआ बीजेपी कॉंगरेस वाले आपका हल चल पूछने नहीं आये थे केजरी वाल में आपके बच्चों के इलाज का इंतजाम करा था बाई साथ पिछले पांच साल केजरी वाल काम आया था आपको अगले पांच साल भी केजरी वाली काम आएगा आपको आपके साथ रिष्टा बनाया है आप सब लोगों को चाहिए कोई किसी पार्टी का हो सब के लिए काम किया पिछले पांच साल में मेरे पास BJP वाला या उसका भी काम किया कॉंग्रेस वाला या उसका भी काम करा मैंने कभी किसी के साथ सोतेला विवार निकरा सब को मैंने अपने परिवार का हिस्सा माना है और एक बार रिष्टा बनाया है तो केज निवाल को रिष्टा निभाना भी आता है अब इस बार ये लोग ये सारी पार्टियां ही कठी हो गई बाहिसा अब इस बार इस बार ये सारी पार्टियां पता नहीं कहां कहां से नहीं नहीं पार्टियां आ गई दिल्ली में पहले तो तीन ही पार्टियां थी बीजेपी, कॉंग्रे, सामाजमी पार्टियां इस बार और भी कही सारी पार्टियां आ गई बीजेपी, कॉंग्रेस, लजेपी, आरजेडी, जेडियू पूरे देश भरसे सारी पाटियें कठी करके ले आए और ये सारे कठ्थियों के चुनाल लड़ रहे है इनका एक ही नारा है केजरीवाल हटाओ इनका एक ही मकसद है केजरीवाल हटाओ अब ये कह रहे हैं आज खट्टर साब आये हुए थे हर्याना से खट्टर साब चुनाप रचार करने आये थे उनसे अपने स्कूल असमदाल तो संबलते नहीं है उनसे अपनी बिजली पानी तो संबलती नहीं है दिल्ली में चुनाप रचार करने आये वो जहां गए, वहाँ की जनता ने उन से पूझा खट्टर साफ से, खट्टर साफ आपके पूछली कितने घंटे आती है? खट्टर साफ भोले पाच घंटे, बोले जी यहां तो हमारा केजनी वाल है, चोज़विस घंटे पूछली आती है यहां पूछली. फिर जन्ता ने उनसे पूछा कल विजरुपानी आये थे गुजरात के मुख्य मंत्री बताओ ये सारे कठ्थे हो गए अमिच्छा, मनोष्टिवारी, विजरुपानी, मनोर्लान खट्टर, परसो बतारे योगिया दित्यनाथ भी आ रहे हैं एक आदमी के पीछे बड़े हैं सारे जने, एक आदमी के पीछे अमिच्छा, इतने बड़े बड़े भुरंदर आ रहे हैं सारे के सारे, किसलिए आ रहे हैं? आपके बेटे को हराने के लिए आ रहे हैं आपको हराने के लिए आ रहे हैं दिल्ली का विकास रोकने के लिए आ रहे हैं दिल्ली की जनता को हराने के लिए आ रहे हैं कल विजे रुपानी गए एक जगह जन्ता ने पूछा जी गुजरात में बिजली क्या रेट है बोले 10 रुपे यूनिट दिल्ली की जन्ता बोली यहां तो हमारा केजनी वाले बिजली फ्री है यहां तो तो जन्ता ने इनको का जी पहले जाके अपना गुजरात संभालो पहले जाके अपना अरियाना संभालो, दिल्ली की चिंता छोड़ो दिल्ली वाले खुश हैं बहुत ये सारे ही कठे हो गए, इनका एक ही मकसद है मैं कहता हूँ, मैं स्कूल ठीक करूँगा ये सारे जने मिलके कहते हैं केजरी वाल को अटाओ दोस्तों इस बाराट फर्वरी को जब आप चुनाव दिल बटन दबाने के लिए जाओगे तो इनको बता देना कि दिल्ली केजरी वाल दिल्ली वालो का बेटा है और दिल्ली वाले कभी अपने बेटे का साथ निछोड़ेंगे दोस्तों कल मेरे को बहुत दुख हुआ एक बात आपके साथ साजा करना चाह रहा हूँ आप सब मेरे परिवार का हिस्सा हो मेरा फर्ज है आप लोगों के साथ अपने दिल की बात रखना कल बीजेपी वाले नेताओं ने कहा केजरी वाला तंकवादी है दोस्तों पिछले पांच साल में दिल्ली के एक एक बच्चे को मैंने अपना बच्चा समझ के उसके लिए स्कूल का इंतजाम कराए दिल्ली के एक एक बच्चे के लिए अच्छी शिक्षा अच्छी पढ़ाई का इंतजाम कराए मैंने और बीजेपी वाले मेरे को अतंकवादी बोलते है पिछले पांच साल में दिल्ली के अंदर कोई भी बिमार हुआ उसके इलाज का इंतजान किया है मैंने और बीजेपी वाले मेरे को अतंकवादी बोलते है दोस्तों पिछले पांच साल में मैंने बुजुर्गों को तीर थियात्रा पे भेजा है तीर थियात्रा पे भेजना कौन सा गुना है क्या मैं आतंकवादी हूँ पिछले पांच साल में अपने दिल्ली का कोई भी सिपाही चाहिए वो दिल्ली पुलिस में हो चाहिए वो बॉर्डर पे हो अगर कोई भी सिपाही शहीद होता है उसके बाद उसके परिवार का खयार रखने का मैंने इंतिजाम किया है उसको एक करोड रुपए की सम्मान राशी मैंने दिया है और बीजेपी वाले मेर को हतमकवादी बोलते हैं मैंने अपना पूरा जीवन अपने देश के लिए तन, मन, धन सब कुछ मैंने अपने देश के लिए नुचावर किया हुआ है कदम कदम पे जब जरूरत पड़ी मैंने अपना सब कुछ देश के लिए नुचावर किया इंकम डैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था चातो तो करोड़ रुपए कमा सकता था इंकम टैक्स की कमिशनर की नौकरी छोड़के अन्ना हजारे के साथ मिलके भरष्टाचार के खिलाफ आंदोलन किया था डाइबिटीज का मरीजूं दिन में चार बार इंसुलिन लेना पड़ता है डाइबिटीज का मरीज अगर तीन चार घंते खाना नहीं खाये और इंसुलिन ले रहा हो उसकी मौत हो सकती है मैंने दो बार अपने देश के भरष्टाचारियों के खिलाफ पंद्रा पंद्रा दिन का अंशन किया था डाइबिटीज का मरीज होते हुए सारे डॉक्टरों ने कहा था कि केजरी वाल जिंदा नहीं बचेगा सारे डॉक्टरों ने कहा था 24 घंटे से ज़्यादा केजरी वाल जिंदा नहीं बचेगा ये उपर वाले का करिश्मा है कि आज मैं आपके सामने जिंदा कपड़ाऊ अपनी जान दाओ पे लगाई थी मैंने अपने देश के लिए अपने देश से ब्रिश्टाचार दूर करने के लिए और ये लोग कहते हैं कि केजृरी वाला तंको आ दी है कल शाम को जब मैं अपने घर गया मैं अपने माबाड के साथ रहता हूँ मेरे माबाप मेरा इंतजार कर रहे थे कल शाम को जब मैं अपने घर पहुंचा मेरे माबाप बहुत दुखी बैठे थे बोले जी सवेर से टीवी पे देख रहे है ये सारे बीजेबी वाले कह रहे हैं केजरी वाला तंकवादी है मेरे माबाप ने कहा कि हमारा बेटा कट्टर देश भगता है वो आतंकवादी नहीं हो सकता आज मैं अपने दिल्ली वालों के उपर ये निर्ने छोड़ता हूं कि दिल्ली वाले देह करने कि आप मेरे को अपना बेटा मानते हो कि आतंकवादी मानते हो दोस्तो राजनीती के अंदर भी मर्यादा होती है भारती जंता पार्टी, कॉंग्रेस, बी-एस-पी, एस-पी, ये सारी पार्टी अपने देश की है, ये हमारे कोई दुश्मन नहीं है, ये विपक्ष है, ये विरोधी है, उनकी एक आइडेलोजी है, हमारी दूसरी आइडे दूसरी को गालियां देंगे, इस किसम की राजनीती ठीक नहीं है दोस्तों, आठ परवरी को जब वोट डालने के लिए जाओगे, जब आप बटन दबाओगे, अगर आप मेरे को अपना बेटा समझते हो, तो जाडू पे वोट दे देना, और अगर आप मेरे को इंकलाब!